ओटीटी पर बहुत जल्द Deepika Padukone की एक फिल्म Gehraiyaan रिलीज होने जा रही है और इस फिल्म के साथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में एक नई शुरुआत हो रही है और वो नई शुरुआत है Intimacy Director को हायर करने की। ये पहली भारतीय फिल्म होगी जिसमें Intimacy Director को हायर किया गया है। ये Intimacy Director क्या होता है? Intimacy Director असल में उस वक्त काम आता है जब किसी भी फिल्म या टीवी शो में कुछ इंटीमेट सीन्स या फिर hot scenes, sex scenes shoot करने हो। और इस Intimacy Director का काम क्या होता है? ये Intimacy Director इस बात को तय करता है, सुनिश्चित करता है कि दो एक्टर्स इस तरह के सीन करते वक्त एक दूसरे के साथ सहज हों, दोनों में से कोई भी किसी को गलत तरह से न छुए और अगर सीन करते वक्त कोई भी एक्टर उत्तेजित हो जाता है तो उसके लिए भी सही समाधान लेकर आना इस Intimacy Director का काम होता है। Intimacy Director Bollywood तो छोड़िए, हॉलीवुड में भी नई चीज है, क्योंकि अगर हम याद करें 2019 में नेटफ्लिक्स पर एक सीरीज आई थी सेक्स एजुकेशन। इसमें पहली बार ओटीटी पर यह प्रयोग किया गया कि एक Intimacy Director को हायर किया गया। उससे पहले अगर बात करें तो कुछ इंटरनेशनल थिएटर ग्रुप्स इस तरह के Intimacy Director का इस्तेमाल करते रहे हैं, लेकिन अगर हम फिल्मों या फिर ओटीटी या टीवी शोज की बात करें तो 2018 से पहले ऐसे प्रयोग नहीं किए गए, ये उसके बाद किए गए हैं। इस फिल्म में जो Intimacy Director हैं डार गे, उन्होंने कुछ और फिल्में भी बनाई हैं, लेकिन फिलहाल इस फिल्म से जो उनका नाता जुड़ा है वो एक Intimacy Director के तौर पर जुड़ा है और ये Intimacy Director को हायर किया गया है। इसका खुलासा भी लोगों के सामने उस वक्त हुआ जब इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ और उसकी एंड प्लेट में कुछ क्रेडिट्स शेयर किए गए और जहां पर यह नाम लिखा हुआ था डारगे का। मैं आपको यह भी बता दूं कि ये एक यूक्रेनियन फिल्म मेकर हैं जो कुछ साल पहले भारत आई थी। ग्वालियर के सिंधिया स्कूल में एक प्ले को निर्देशित करने के लिए और उसके बाद इनकी मुलाकात भारतीय बिजनेसमैन आनंद महिंद्रा से हुई, जिन्होंने इन्हें सलाह दी कि वो मुंबई जाएं। उसके बाद ये मुंबई आ गई और यहां पर सुभाष घई के विस्लिंग वुड्स जो फिल्म इंस्टीट्यूट है वहां पर उन्होंने तीन साल तक फिल्म मेकिंग पढ़ाई और उसके बाद अब कुछ फिल्में बनाने के बाद ये बतौर Intimacy Director काम कर रही हैं। असल में Intimacy Director का आना कहीं ना कहीं हमें बहुत कुछ बताता है। क्या अब भारत का बाजार इस तरह के सीन्स को व्यावसायिक तौर पर करने के लिए तैयार है? क्या हमारी जनता ने इसको एक्सेप्ट कर लिया है? क्या हम मानकर चलें कि आगे भी इस तरह के बहुत से कंटेंट आएंगे जिसमें ऐसे सीन्स होंगे जहां पर Intimacy Director की जरूरत होगी? ये तमाम बातें हैं जिन पर बात करना इसलिए जरूरी है, जैसा मैंने इस वीडियो के शुरुआत में बताया कि ये पहला मौका है जब किसी भारतीय फिल्म के लिए Intimacy Director को हायर किया गया हो। सवाल बहुत से हो सकते हैं, बहुत से लोग सवाल ये भी कर सकते हैं कि इस तरह के सीन्स को दिखाने की क्या जरूरत है। वहीं ये भी कुछ लोग वकालत कर सकते हैं कि ऐसे सीन्स हमारे जिंदगी का हिस्सा होते हैं, इसलिए कई बार मौका पड़ता है कहानियों में ये सब दिखाने का। अब वो बात अलग है कि इस तरह के सीन्स एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के तौर पर दिखाए जा रहे हैं या पति पत्नी के संबंधों के तौर पर दिखाए जा रहे हैं या दो लवर्स के बीच में दिखाए जा रहे हैं, लेकिन हम इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि इस तरह के सीन्स दिखाए जाते हैं। तो क्या अभी तक जितने भी सीन्स हमने देखे फिल्मों में या वेब शोज में, वो इस तरह के Intimacy Director के बिना शूट किए गए? क्या उस दौरान लोगों के कुछ असहज अनुभव रहे? क्या लोगों को यह लगा कि ऐसा एक Intimacy Director होना चाहिए जो ये तय करे कि उस सीन के दौरान कुछ भी गलत ना हो? क्योंकि Intimacy Director कहीं ना कहीं साइकी पे भी काम करता है कि उस सीन को करते वक्त दोनों एक्टर्स क्या सोच रहे हैं, कैसे दिख रहे हैं, क्या कहानी में जो डायरेक्टर चाहता है वो आ रहा है या फिर कुछ ऐसा हो रहा है जो पर्दे पर नहीं होना चाहिए। ये तमाम बातें हैं जिस पर अब गौर किया जा रहा है। और मैं आपको बता दूं कि Intimacy Director एक, एक ऐसा व्यक्ति है जो सिर्फ टेक्निकल काम नहीं कर रहा, बल्कि एक तरह से उस सीन को करते वक्त एक्टर के दिमाग में क्या चल रहा होगा इसका भी अध्ययन उसको करना होता है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो फिर घूम फिर कर आती है कि क्या इसकी जरूरत है, पहला सवाल। दूसरा, क्या अभी तक हमने जितने सीन्स देखे, ऐसा तो नहीं कि हमने नहीं देखा, हमने तमाम तरह की फिल्में देखी, हमने देखा कंटेंट कैसा आ रहा है आजकल, चाहे वेब शोज हों, वेब सीरीज हों या फिल्में हों, तो क्या ये बिना Intimacy Director के शूट किए गए सीन, और क्या उस दौरान किसी ने कुछ ऐसा महसूस किया जिसकी वजह से ऐसी जरूरत अब महसूस की जा रही है कि होना चाहिए Intimacy Director? मैं अपने दर्शकों के लिए एक सवाल छोड़कर जा रहा हूं, और वो सवाल यह है कि आपको क्या लगता है कि अगर सेक्स हमारे जीवन का हिस्सा है तो क्या हर कहानी का हिस्सा होना चाहिए? और अगर हर कहानी का हिस्सा बनता है तो फिर हम ये कैसे तय करेंगे कि कौन सा कंटेंट ऐसा है जो पारिवारिक, अ, कंटेंट है और कौन सा है जो परिवार के साथ देखकर बैठकर नहीं देखा जा सकता। और जहां तक ये Intimacy Director का कॉन्सेप्ट आया है ये दोनों तरह से समझने जैसा है। Intimacy Director का कॉन्सेप्ट आया है तो क्या ऐसे कंटेंट और बनेंगे? Intimacy Director का कॉन्सेप्ट आया है तो क्या अब हमें इसके लिए तैयार होना होगा? और Intimacy Director का कॉन्सेप्ट आया है मतलब अब हम इसको बहुत सहज बनाने वाले हैं, जो कि शायद अभी तक कहीं मायनों में असहज रूप से देखा या सुना या बताया जाता था। ये तमाम बातें और मैं चाहता हूं आप लोग इस पर खुलकर कमेंट करें, क्योंकि अब एक बात तो आप जान ही चुके हैं कि हमारी इंडस्ट्री जो है वो अब Intimacy Director का बजट लेकर भी चलेगी। तो जाहिर है जब Intimacy Director का बजट होगा तो ऐसे सीन्स भी होंगे और जाहिर है फिर उस तरह का कंटेंट भी आएगा। तो तय तो हमें करना है, बाजार हमारा है, कंटेंट आएगा, देखना नहीं देखना फैसला जनता का होता है। लेकिन हाँ, जब एक बदलाव आता है तो उस पर कमेंट करना भी बनता है। मैं आप लोगों से आपके विचार और राय जानना चाहूंगा कि Intimacy Director की ये जो नई शुरुआत हमारी इंडस्ट्री में हुई है, आपको क्या लगता है, सही है? क्या इसके बिना जो सीन शूट हो रहे थे वो सही था, या इनके साथ शूट होंगे वो सही है, या आपको लगता है कि अब और इस तरह के कंटेंट में अब तेजी आएगी? तो जो भी आप अपने विचार रखते हो इस वीडियो के नीचे शेयर कर सकते हैं, क्योंकि अब आप जानते हैं कि Bollywood में या इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में Intimacy Director की शुरुआत हो चुकी है।